आखोते हुए बाहर के लिए यह प्रकाश चाहिए बाहर के सुनने के लिए कान चाहिए लेकिन अंदर के उठने वाली ब्रक्तियों के लिए कोई और नहीं चाहिए एक दूसरे के होने के लिए यहां गवा है यदि यहां से जाके बाद में कहो कि आज स्वाम जी का प्रवचन नहीं हुआ कारिकम नहीं हुआ तो दूसरे कहेंगे तुम जूट बोलते हो हम तो देख के आए तुम्हारा जूट और सच यहां दूसरे भी पकड़ सकते हैं बाहर की दुनिया में बाहर के गवाह लगते हैं सैकड़ो लडाई जगड़े होते हैं गवाह की जरूरत होती है भीतर कुछ हुआ है उसके लिए यह चेतन साक्षी ही गवाही है वेसे साक्षी भी गवाह को बहुते हैं गवाह लेकिन यहां अंदर के मामले में तुम गवाह हो आपके अंदर द्वेश आया की नहीं तो तुम छिपा भी सकते हो बता भी सकते हो कई बार आपस में जब जड़ाई जगड़े होते हैं तो जब हम उनसे सफाई कराते हैं तो बड़े सफाई के साथ अपने अच्छाई की सफाई देते हैं अंदर उठे हुए उस विकार को छिपाते हैं। मैं नहीं कहता कि तुम किसी से छिपाओ या न छिपाओ। अभी तो ये कहता हूँ कि क्या तुम से भी छिप जाते हैं। यदि तुम्हारे अंदर इमान है धर्म है तो ये कहो हम इसलिए नहीं बताते कि इससे बात बढ़ जाएगी या तुम ब्लैक मेल करोगे या हम अपनी बात बताएं तो क्या तुम भी अपनी सच-सच बता दोगे ये इसलिए भी मैं बताता हूँ कि कई लोगों के जीवन में ब्योहारिक बड़ी समस्याएं हैं आप जानते हुए भी अंदर की बात पर परदा डालते जब तक तुम ब्रह्मा ज्यान को उपलब्द नहीं हुए हो पूर्णता को प्राप्त नहीं हो तब तक कोई तो चाहिए जिसको तुम सब बता सको जिससे तुम ना छिपाओ और तब धीरे धीरे तुम्हें ध्यान भी आने लगेगा कि अंदर को हमने बहुत छिपाया है फिर मैं कह दूँ मैं इस ब्योहारिक दुनिया के विशे में जानता हूँ इतना तुम नहीं सत्य जहल सकोगे तुम सत्य का आज़ा वाली नहीं हो तुम नचिकेता नहीं हो लेकिन फिर भी अपने अंदर की सच्चाई को किसी के सामने तो रखना ही जह जह जो तुम्हारा गुरु हो जो तुम्हारा हित्चिंतक हो जो तुभारा हीतेशी मित्र हो यद्देपी आज का लिए समझना बड़ा मुश्किल है क्योंकि आज का मित्र कल सत्र हो जाता है आज जो सत्र है कल मित्र हो जाता है पर जिनका मित्र होता है उनको लगता है ये कभी मेरा सत्र नहीं होगा ऐसा लगता है जिसका सत्रु है लोग कहतें इससे तो हमारी जिन्दगी में कभी पट सकती नहीं यह हमारा हितेशी होई नहीं सकता ऐसे लोगों को भी मित्र होते देखा है मन सदा एक समान नहीं रहता परिस्थितियों से प्रभावित होता है राजनीती में तो एक कहते हैं कोई किसी का राजनीती में सत्र नहीं होता, कोई मित्र नहीं होता। आप क्यों मित्रता कर रहे हैं ये भी समझ सकते हैं। किसी को आप क्यों मानते हो ये भी आप ध्यान दो तो पता चलेगा। चुकि मन के सामने मन को जानने वाला अंदर है और वो कोई और नहीं है पहला जूट है तुम्हारे अनुभों का पहला जूट जब तुम अपने अंदर के जानने वाला किसी और को मानते हैं और है वो जानता है और जगे या वो एक ही है सब जगे वो ही जानता है पर जो सब जगे वो ही जानता है वो ही यहां जानता है यहां कोई और नहीं है मैं या वह का भेद अहंकार के कारण है और अहंकार के कारण ही इस मन के विकारों पर हम परदा डालते हैं, उसके विकारों को उगारते हैं चुकि ये मेरे विकार हैं, वो उनके हैं, उससे उनकी बदनामी होगी, उनकी प्रतिष्ठा गिरेगी, इससे मेरी इससे हम जुड़े हुए हैं, यदि सच्मुच कोई व्यक्ति तुम्हारे अंदर उठने वाले विकारों को कोई शर्भग्य, कोई गुरु कहे ये तुम्हारे नहीं है, तब तुम बड़ी सचाई से बता दोगे दूसरे की कमी को आप उतनी नहीं बताते हो जितनी हैं, अजारा ध्यान लखना, थोड़ी बहुत बढ़ा देते हों, ऐसा कोई ही महान व्यक्ति मिलेगा, जो दूसरी की बुराई को बढ़ाए नहीं, और अपनी कम न करें, अभी अभी लड़ जाओ, और जब पूछना शुरू करेंगे, तो आप अपनी तुरंता ही कम कर लोगें, क्योंकि वो आपकी है, वो उसकी है, अध्यात्म में पहली साधना है, कि उसकी और मेरी का भेद खतम करो, फिर देखो क्या हुआ है, अध्यूनिया की कोई समस्या इसी नहीं, जिसका समाधान निकला है, समाधान इसी लिए नहीं निकलता, कि ये तुम्हारा लड़का है, वो उसका लड़का है, भगवान कृष्ण ने इसी बात को तरीके सिम्मा को बताया, मैं नहीं कहता भगवान लीला कर रहे थे, कि बचपन में सब करते ही है ये लीला, भगवान कृष्ण ने मखन खाया है, उसकी शिकायत हो गई, मा ढूण रही है, पिटाई करने की तयारी, मा का का में पीटना, अमेरिका में नहीं पीट सकते, भारत की मा पीट सकते, कान पकड़ सकते, भगवान भी आए तो उसके भी कान मा पकड़ेगे, और सयाना भी हो, तो इस्प्री उसे बेटा कहेगी, मेरे गुर्दे उल्लगभग, जब नब्बे वर्स के होंगे, तब एक सत्तर वर्स की मा ता, सत्तर की बुड़ी तो होती, और आम लोग तो सत्तर में पूरे ही बुड़े हो जाते, तब बुड़ी मा मेरे नब्बे वर्स के गुरु के उपर हाथ फेर के कहती है, ठीक हो बे मा के लिए, इस्त्री श्रदय के लिए लोग बच्चे होता हैं तो भगवान क्रिष्ण को कहते हैं यह सुधा कि तुने मक्खन खाया, चोर है कहते हैं, नए, मैने तो खाये जूट बोलना, बच्चों से सीखिए यह मसमझना कुशंग से सीखा लोगों ने ये जूट बोलना लोग पेट से सीख के आते हैं जूट भी मनुष्य के मन के सुभा में है काम, क्रोध, लोग, मोह, छल ये सब मनुष्य के अंतर हैं होने में कोई आश्यरी भी नहीं पर थोड़ा इनका उपयोग अच्छे काम में करो जैसे कृष्ण ने कर लिया इर्षा द्वष्य नहीं करो हित के लिए करो कौन मा है जो बच्चे से पूरा सच बोलती है और दुस्मन नहीं है कई जगे तुम बैर से, स्वार्थ से नीचा दिखाने के लिए जूट बोलते हो मा बच्चे से, बच्चे के भले के लिए जूट बोलती है मा जू जू है, ये है तुम दूद पीलो, तुम्हारे मुच्छे आ जाएगी तुम मक्खन खालो, तुम्हारी चोटी बढ़ जाएगी ये जूट नहीं है तुम राजा बन जाओगे तुम दूद पीओ, राजा बन जाओगे दूद पीने से राजा बनते तो हम सब को दूद पिलाके राजा बना रहे लोग इतनी बेमानी छलदम करके एलेक्सन नहीं जीत बाते दूद पीना तो मड़ी सरल दावा थी कि दूद भी पीते और राजा भी बन जाओगे तो मा कहती है कि तूने मक्खन काया कहते हैं मैया, मैंने ही मक्खन काया मैंने नहीं काया कितने तर्क है, वकील की ऐसी तैसी तुम समझते हो वकील तर्क जानता है छोटा बच्चा जानता है मैंने कैसे खाया? आजकल के बच्चों को सुन गए केते हैं सुबह सुबह तो मैं जंगल चला गया साम को आया हूँ कैसे खाया मैं बाहों का छोटा वो उपर टंगा है मैं कैसे पहुंचूगा कितनी अच्छी दलील है जज़ भी फेल हो जाए जज़ भी सोचे गए बच्चा ठीक बोलता है अब इसके लिए कोई शबूत जी यह तेरे मुँ में लगा है जैसे कोई मर्डर करें खूल कपड़ों में लगा हो दही लगा हुआ है तू कहता है नहीं खाया तो कहते हैं लगा तो सच है मुझे भी पता है पर यह मेरे से बैर रखते है मेरे को पिटवाना चाहते है इसलिए इन्होंने मेरे मुख में लगा दिया है कहते हैं दुस्मनी से मुझ पर इल्याम लगाते हैं सच्चे हो पर कहते हैं इरसा रखते हैं इसलिए मुझे पर इल्याम लगाता है अंत में महा मंत्र छोड़ा क्रश्न ने कहते मैं समझ गया मैं तेरे पेट से नहीं न पैदा हुआ तेरा बेटा ये पीता भी न खाया भी होता तो तू न मानती पर चुकि मैं दूसरे का हूँ इसलिए नहीं खाया तब भी तू मान लेती है जानी परायो जायो दूसरे का बेटा हूँ न इसलिए शिकायत तूने मान ले तेरा बेटा होता तो किसी की शिकायत न सुनती कि मेरा बेटा दई खायेगा नहीं मेरा बेटा तो बड़ा भला इमांदार है फिर चाहे मेरा बेटा हो चाहे मेरा मजहब हो चाहे मेरा मन हो जो मेरा है उसके लिए आप जूठ बोलते हो अपने मन पर परदा डालते हो दूसरे के परदे उगारते हो जबकि अध्यात्मों कहता है समता ले आओ अपने मन को भी दूसरे के मन को भी बराबर देखो और एक सुत्र यहां से ले जाओ कभी ये मत मानना कि मेरे मन में कोई कमी नहीं है सब दूसरे के मन में ये मानो मन सब के मन है साधू के मन है दुनिया के किसी साधू ने भी प्रवचन में मन का चित्रन किया है और विकार नहोते तो मन का चित्रन कोई कर रही नहीं सकता मन का वर्णन उन्होंने किया चुकि उनके पास भी मन है मन में ऐसा होता है तुम ये करते हो तुम ये सोचते हो तो हमने नहीं सोचा मेरे गुरुभाई गुमनन जी ऐसे बहुत बातें कहते थे कहते हैं नमूना तेरे पास नहीं है तो तू चोर को कैसे समझेगा तू दूसरों की चलाकियों को कैसे परखेगा जरूर तेरे मनों में भी आता है वो सकता है कि वो पकड़ा गया है ज्यादा है तेरे अंदर मन में है क्योंकि विकारों को पकड़ना कहां से सीखोगे यदि मरत्यू के दुख से तुम परचित न होते इसी के भी योग की वेदना न होती तो दूसरे के मरे के लड़के के लिए आप दुखी न होते दूसरे के मरे पर रोने का मतलब है तुम भी अपनों के मरने का बुरा समझते हो तुम दूसरे को जब गाली देते हो तो तुम्हें पता है कि गाली अच्छी नहीं लगती इसलिए इसको दूंगा तो चोट लगेगी यदि गाली से तुम्हें चोट नहीं लगती तो तुम दूसरे को देते ही क्यों इस गहराई को समझ ये दूसरे को गाली क्यों देते हो इसको बहुत आनन्द आएगा आनन्द आता तो नफरत में गाली देते नफरत में इसी लिए गाली दी है कि इसको चोट पहुंचे और ये तुम्हें पता है कि चोट पहुंचेगी इसका मतलब तुमने भी कभी नकभी चोट खाई है या गाली को अपमान दुख समझते हो जो समझते ही नहीं है अतियार कैसे चलाएगा विकारों का वर्णन भी बिना विकारी के कोई कर नहीं सकता मरत्य से जो भैभीत नहीं है दूसरे को कैसे डराएगा इसलिए नवे गुरु जी क्या कहते है भै काव को देत नहीं नहीं भै मानता जो दूसरे के भै को भै ही नहीं है दूसरे का वो देगा भी क्यों जैसे उसके पास का यह ख्याला ही खोता जा रहा है भै देना भै होना तुम भी जिस दिन भै भीत नहीं होगे भै नहीं दोगे मैं छोटा था खेतों से गाउं जा रहा था घर काम करने खेत गया था लोटा रास्ते में सियार जिसको जैकाल बोलते हैं सियार थोड़ा जोड़ दो तो हो सियार सियार देखा मैं हो सियार हो गया डर तो मुझे लगा और वो एक नहीं था एक ऐसे एक उसके पीछे दो निकलते हैं मैं अकेला वो दो मैं डर गया मैं सोचा क्या करूँ तो जैसे कुट्टे को भुलकारते हैं मैंने भुलकारा तो उन्होंने यूं मुड़ के देखा ऐसे तो मेरे तोर धक धक हो गई थोड़ी देर में धीरे धीरे रोब दिखा रहा था डरवा रहा था उनको डरता था खुद अब आप समझ जाए डरने वाले डरवाते हैं जो डरता नहीं हो डरवाएगा क्यों महा से कोई ऐसे लोग निकले होते बंदूगदारी निकले होते हैं चार छे दस होते हैं तो उसको डरवाते चले जाते हैं आप इज़ डर के चला जाता डरवाने की जरूरत क्या है डरवाने का मतलब है हम भी डरते हैं जिस दिन व्यक्ति दुखी नहीं रहता उस दिन किसी को दुख नहीं दे सकता कुछ दुख शुधार के नाम से जरूर दिये जाते है बहुत सारे दुख माता देती है पिता देते हैं गुरू देते हैं पर तुम्हारे भले के नाम से देते हैं हो भला या भले बिगड जाओ दवा तो बिमार को बचाने के लिए दी गई है नहीं बचे तो अब क्या करे कोई मारने की नियत से डॉक्टर दवा नहीं देता पर चूक हो जाये तो समझो डॉक्टर ही मार देता है एक आद ऐसे केस हमारे हैं हमें पता है कि डॉक्टर की गलती से मरे है बहुत लोग सुधारने में बिगड़ जाते हैं एक आद लड़के अभी मुझे मिले ड्राइवर था एक वो कहता था हम पीता के सुधारने से बिगड़ गए वो ज्यादा ही सुधारते थे उससे मुझे प्रतिक्रिया होती थी फिर मैं जिद्द में आकर पिता की बिल्कुल नहीं मानता था कई बार छोटे बच्चों को पैर शुआने लाओगे न थोड़ा वो जिद्द में आजाए तुम और करोगे तो फिर वो बिल्कुल नहीं करता उसका मन जब तक तयार ना हो जाए पैर मत शूने को उसके मन को तयार करो बाद में चुएगा मन को तयार किये बिना पैर शूने को मजबूर करना ये बच्चे को बिगाड़ना है बनाना नहीं है बिना मन तयार किये किसी को सन्यासी बनाना और मन तयार किये बिना किसी को निर्विकार बनाना ये भी खतरनाग है तुम सब को निर्विकार बनाना चाहते हो वो विकारी होने को तयार बैठा है वो क्रोध को पशंद कर रहा है इर्षा कर रहा है काम के लिए रास्ते ढूड रहा है अग तुम निश्काम बनाना चाह रहा है वो तो कामना का श्वर्ग संजो रहा है अभी उसके श्वर्ग की कामना है उसे ख्याल में भी नहीं है कि कामनाओं का स्वर्ग कब नर्क बन जाता है कामनाओं से मिला हुआ लाव कब हानी में बदल जाता है सोच नहीं है, मनुष्य मूर है ग्यानी नहीं है इसलिए नहीं हो ग्यानी सचमुचे दी जीवन से दुखी हो तो ग्यानी की सरण जाओ और सरण जाना तो दलीले मत देना कि मैं छमा नहीं मांगूँगा अभी बात सुन रहे थे हैं छमा कर दो छमा मांग लो ग्याते हैं ये तो मैं नहीं कर सकता किसी दोकी चेलों की लड़ाई थी मैंने सोचा हम बड़े धंग से इलाज करते हैं पर फिर भी मूरक चेले न समझें तो अपन क्या करें एक मूरक चेले को किसी से जलन थी नफरत थी तो मैंने सोचा कैसे नफरत मिटाना शुरू कराई बोल चाल होगी तो नफरत कम हो जाएगी जैसे पती पतनी लड़ते हैं तो कई कई दिन कई घंटे नहीं बोलते फिर दोनों ठंडे हो जाते हैं चाहते तो हैं कि बोलना शुरू हो जाए पर करें क्या शुरू कॉम करें नाक बड़ी विशित्त चीज़ अब पती-पतनी का जगड़ा है एक की नाक है कि पती लेने आवे तब मैं जाऊंगी एक की नाक है कि मैं लेने नहीं जाऊंगा उसे अटकी हो तो आ जाए चाहता है कि आ जाए तो लेने नहीं जाना मुझे अब बताओ इतनी बात में काम अटकी है पर कोई उनसे तुम कम नहीं हो भले तुम्हारी पतनी का नमामला हो किसी और का हो पर है सब जगे हैं ऐसे तभी मैंने कल कहा था न कि ये नाक कटाओ ये बहुत बड़ी हो गई है नाक समस्या बन गई है और ये कहानी मैंने अपने गुरुभाई से सुनी थी सबने सुनी है फ़र मैंने गुरुभाई से सुनी थी कि एक जाट जाटनी खुब लड़े गाली गलोज मार पीठ हो गई कई बार हो चुकी थी अंत में एक दिन बाप तक पहुँच गया कई पत्निया तो और क्रोध में गल्ती करती है एक पत्नी ने गल्ती की अपने पती को कहती तुम असली बाप के हो तो अब मारो अब जब कहता है असली बाप के हो तो लेओ अब मारो तो असली बाप का था फिर मार दिया उसने ये नहीं कहा कि असली बाप के हो तो अब ना मारो यदि अब मारा तो तुम नकली के हो असली के नहीं तो शायद रुकता वो इसे कठिन था नकली का भी हो जाता क्रोध में तब भी माराई देता पर फिर भी वो थोड़ा धंकी बात थी ये तो ये पानी में चढ़ाना कि असली बाप के हो तो मारो तो तो मारेगा तो खेर वहाँ बड़ी अच्छी बात हुई कि असली बाप के हो तो तुम आज से मुझसे मत बोलना काई तू असली की हो तो तू ना बोलना बस हो गई असली बाप के थे लिखा पड़ी हो गई बोलचाल बंद, एक महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, छे महीने तक बोलचाल बंद रहा, अब काम तो न चले, पुछ चाहिए, मुझे वो लड़के, ए लड़के, मुझे दफ्तर जाना है चाहिए, ए लड़के, घर में सबजी नहीं है, अब सब लड़के की तरह, फिर भी और कई समस्या हैं, दिल करे बोलने का, तब कोई न कोई को नाक भी बचानी थी, बोलचाथ सुरू करना था, स्वामी पर्मानंद बीच में मिले नहीं, नहीं तो कोई तरीका निकालते, दोनों हमसे कहते, सीधा न कहते, अटकी दोनों की है, पर कोई पर्मानंद चाहिए, बिना पर्मानंद के कोई समझाओते होते भी नहीं, हाँ, जब तक दुखी रहोगे न, ये आंकार रहेगा, समझाओते नहीं, करना है, जरूरी है, तो काहे नाक लिए फिरते हो, फिर, पती ने, पतनी को पता नहीं, दिमाथ में सोचा, अपना कपड़ा पीछे, हुक का इधर, हुक का पी रहा, गुर्गुरा रहा, कपड़ा पीछे आग की तरफ, वो धीरे-धीरे सुलगने लगा, देख तो इसने भी लिया था कि सुलग रहा है, शावधान भी था कि ज्यादा जलेगा, तो कुछ करूँगा, पर कोशिश थी कि खूब जले और ये देखे, अब पर मने का उसने देखा, कपड़ा जल रहा है, जल जाएंगे, फिर असली बाप के तो रहेंगे हम, पर पती खो जाएगा, तो कहती है, देखते नहीं हो, कपड़ा जल रहा है, कहता है, हाँ, कोई बात नहीं है, कपड़ा जल गया तो जल गया, बोल चाल तो शुरू हो गया, पर कई जगे हम सफल नहीं हुए, हमने सोचा, बोल चाल शुरू हो जाए, एक डाइरी दी अपने चेले को, एक डाइरी दी, कि जाओ तुम उसको दे देना जब वहाँ जाना न दिल्ली तो ये डाइरी उसको दे देना जिससे बोल चाह नहीं था हमने समझा हमारी याज्या है डाइरी दे देगा पर हमारी डाइरी सीधा नहीं दी किसी को दे के जाओ तुम दे आना जैसे लड़का बीच में माद्यम हो मनुष्य बैर बनाए रखता है मिटाना नहीं चाहता मिटाना चाहते हो न कहते मिट तो जाता पर अब पात आगे बढ़ गई है अब बहुत आगे बढ़ गई है हमने उसे चूटना नहीं चाहता उपाय तो स्वामी अकामानन ने बताए भागवत ने बताए उपाय तो हम भी बता दें पर करेगा कौन हमने तो उपाय समझ के यह डाइरी दी पर महान उभाव ने डाइरी ही नहीं दी उसको किसी और से दिला भेजी हमने कोई कहा यह लो जाके उनको यह बता दो कि स्वामी जी आ रहे है तो यह भी खुद नहीं का जाओ कह दो कि स्वामी जी आ रहे है उनको कह दो जाए खिद नहीं कहते आदमी इतनी नाक को लिए रहता है कैसे तुम बैर मिटाओगे कैसे तुम जलन मिटाओगे कैसे भी तुम दुख मिटाओगे मिटाने के लिए समर्पन चाहिए मिटाने के लिए पूरी तयारी चाहिए अपना शर देना होता है सरधर तली गली मेरी आओ यदि मेरे रास्ते पराना है तो सर काट के आओ ये अहंकार का जूता गेट पर उतार के आओ ये चमडे का जूता देह का भिमान छोड़ कर आओ तो इसलिए तरना है तो कोई आग्रह लेके मताओ सिर्फ तरने का ही खयाल रह जाए मुक्त होने के लिए आओ कठिन नहीं है तो ये कहा था कि मन के अंदर उठने वाली सभी ब्रतियां बुद्धी ब्रतियां उनके साक्षी द्रष्टा तुम ही हो चिती है कहीं चिती बोला, कहीं चेतन बोला, कहीं आत्मा बोला, कहीं पुरलिंग, कहीं स्ट्रिलिंग, कहीं इसको कुछ कह दो चुकि ये न कोई स्ट्री है, न ये कोई पुरुष है चाहे उसे पुरुष बोल दो, चाहे स्ट्री हमारे गुरुओं ने कहा तु मेरा पिता, तु मेरा माता चाहे उसे माता कहे दो, चाहे उसे पिता कहे दो अमेरिका में भी इस्त्री मेल फी मेल को लेके बड़ी जंजटें चलती हैं परमात्मा को मेल कह दो तो अच्छा नहीं मनते कुछ दिनों में हर जगे जगड़े आएंगे भगवान कौँने कोई कहेगा शिक है कोई कहेगा, इसाई कोई कहेगा, हिंदू कुछ लोग कहेंगे यादो है भगवान कोई कहेगा ठाकूर है पंडित कहेंगे परसराम पंडित है भगवान अब भगवान भी बाट के रहोगे ये बटा हुआ आदमी भगवान को भी बाटेगा और एक हुआ आदमी समाज को भी एक करेगा ये बटे वाले बाटेंगे और क्या करेंगे इनको आता क्या है बाटने के सिवा धरम बाटेंगे जातियां बाटेंगे देश बाटेंगे भगवान बाटेंगे अपने को तो बाटा ही रखा है तुम मेरे से अलग मैं तुम से अलग भगवान कहते हैं आविभक्तम चभूतेशू विभक्तम इवचा इस्थितम मैं आविभक्त हूँ बिल्कुल बटा नहीं हूँ सम्मे एक हूँ सम्मे पर विभक्त इवचा इस्थितम आविभक्तम इवचा इस्थितम जो देख पाते हैं उनको पता चलेगा मैं भी भक्त नहीं। ये जान और ये जो तू दृष्टा है जानते हो ये कैसा है इस लिए यहां कैसी है ये चेतना ये कॉंसेसनेस कैसी है कहते हैं नो उदे थी नो दे थी न उदे थी ये उदे नहीं होती। जरा ध्यान रखना यही सार है न उदेती यह कभी जगती नहीं उदे नहीं होती निकलती नहीं सूर यह निकलता है सच मुच निकलता है जैसे यहां तुम को एक घुमने वाली चेयर में बिठा दें और लाइट पीछे चली जाये जहां की तहां लगी है चेयर घुम गई लाइट पीछे चली गई चेर घुम गई, लाइट सामने आ गई वो तो तो कहीं आई गई ने यह चिती, यह आत्मा, यह चेतन न उदे थी उदे नहीं होती न अस्त में तेशा और यह कभी अस्त नहीं होती यह consciousness कभी मिठती नहीं अस्त नहीं होती, खतम नहीं होती इस consciousness का प्रारंभ नहीं होता जरा ध्यान लखें इसी चेतना का प्रारंभ नहीं होता इस चेतना का अंतनहीं होता न ब्रद्धिम्याती, न बढ़ती है प्रैक्टिस से बढ़ती नहीं है अभी तो तुम्हें लगता है न जरा ध्यान करने से चेतना बढ़ती है जरा यही तो बढ़ा है मामला बढ़ती है पर वो real consciousness नहीं है जो बढ़ती है वो हचीती नहीं है जो बढ़ती है वो चेतन नहीं है जो बढ़ता है बढ़ती आत्मा नहीं है आत्मा बढ़ती नहीं है गीता में भी वही कहा है जरह गहराई से देख पर तुम्हें बढ़ती लगती है बिलकुल लगती है नहीं तो ग्यान की जरूरत क्या है यह जरह ध्यान लखना तुम कहोगे मेरा अनुभाव प्रमान है तुम्हारे अनुभाव के अधार पर ग्यान बढ़ता घटता है तुम् अरा अनुभो और जो ग्रंथ कहते हैं, ज्ञानियों की जो शोच है, उसमें जमीन आसमान का फर्क है, यदि तुम अपने अनुभो से शुनोगे न, तो तुम गुरु से कभी शेहमत नहीं हो सकते, तुम्हारे हिसाब से तो शरीर जीवन है, इसका न रहना मृत्यु है, तुम्हारे हिसाब से तो ये मिल गया सुख है, ये चला गया दुख है, हाई हम मर गये, यदि गुरु के सुनोगे न, तो तुम को ये अनुभो होगा क्या, अभी तो सुनो, न उदेती, न अस्तमैती, इषाघ, इसका, इस चैतन्यता का, इस चैतना का, इस गॉनसेसनेस का उडे नहीं होता, अस्त नहीं होता, व्रद्धी नहीं आती। न व्रद्धिम्याति न क्षयम न कम होती है ख्षीन नहीं होती, व्रद्धी नहीं होती श्वयम विभाति ये तो स्वयम ही चमकती रहती है और दूसरे भी उसी से चमकते हैं तश्यभाषा सर्वमिदम विभाति उसके होने से सब चमकते हैं वो उसको चमकने के लिए जरध्यान देना। उसके होने से और सब चमकते हैं। उसको अपने चमकने के लिए इंद्रिया नहीं चाहिए। न तत्र चक्षुर गच्छति न वागच्छति वहां आखें नहीं चाहिए। उसके होने के लिए उसके होने के अनुभव के लिए उसकी उपस्थिती के लिए आख नहीं चाहिए। कान नहीं चाहिए इस क्रम को जरा समझें आवश्यक है आखें नहीं चाहिए का मतलब नहीं में अर्थ है आखें चाहिए दूसरे को देखने के लिए अपने होने के लिए अपने जीने के लिए अपने आनंद के लिए उसे कुछ नहीं चाहिए और यही भ्रम तोड़ना है जिस दिन तुम्हे होगा मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए उस दिन कहना धन मुझे चाहिए इनके लिए शरीर मुझे चाहिए समाज के काम के लिए अपने काम के लिए चाहिए ही नहीं अभी आपको शरीर चाहिए अपने जीने के लिए, अपनी मौज के लिए, मजा के लिए, अभी तुम्हे पद चाहिए अपने लिए, बात तो समझो, एक बात क्लियर तो हो जाए, अभी आपका जो रस है सेवा में नहीं है, सेवा तो बहाना है, रस अहंकार को है, इसलिए में भी लड़ाई होती है यदि सेवा होती तो मना के लाना पड़ता जरूर कोई खुराक मिलती है कुछ खा रहे हो लगता है खिला रहे हो पर खा रहे हो कभी-कभी शेवादार भी भेजदे तो कई लोगों को लगेगा सारा स्रे तो यही ले जाएगा अतरप्त हो तुम तरप्ती के लिए मर रहे हो तुम तरप्ती के लिए कर रहे हो यदि इनको मौका देंगे तो तुम अतरप्त रह जाओगे जरा सेक्स के विशे में भी थोड़ा सोच लो मालो किसी को पुत्र चाहिए तो वो तुम्हारा बरण न करे, उसका बरण कर ले तब तुम कोगे बाह, मुझे सेवा का मौका नहीं दिया मैं तुमको पुत्र देना चाहता था तुमने मुझे मौका नहीं दिया, बड़ा उदार आदमी है उसे पुत्र चाहिए वहां से ले लिया तु क्यों परिसान है, लगता है कि हम सेवा कर रहे हैं वेदान्त तुमको इतनी गहराई तक ले जाना चाहता है कि इस धर्ती में तुमसे ज़्यादा स्वामी कोई होई ही नहीं ये बचकानी बातें नहीं है जब मैं छोटी छोटी बातों के लिए देखता हूँ कि इससे इसकी अपेक्षा ये है इतनी सी बात की अपेक्षा इससे क्यों अपेक्षा करते ही तुम क्या हो गए गुलाम ऐसा व्यक्ति जिसको किसी से अपेक्षा नहीं किसी की अपेक्षा हो वो पूरी कर ले उसकी पूरी कर दो तुम्हें किसकी अपेक्षा इस शिविर में कुछ ऐसा सुन के जाओ कुछ ऐसा समझ के जाओ कि अब तुम अपने लिए कोई काम बाकी नहीं रह गया यदि शरीर बाकी है इंद्रियां बाकी है तो जिसका काम होगा उसी का करेंगे अपना तो बेले हो गये हैं बेले जानते हो जिसको कोई काम नहीं रह गया ग्यानी विलकुल बेला होता है खाली और काम बहुत करता है काम तो जब तक दुनिया रहेगी काम तो करने ही करना है और अपने लिए करना है या अब अपना कोई काम नहीं है अब करना है नेचर से करना है सोभाव से करना है परिस्थिती से करना है किसी की मांग पर मेरी कोई मांग नहीं रह गई तुम तो एक ल यöदि यहाँ मंच पर आके लोटा उठा कर देना हो तो बहुत तैयार होगे कई जगे लोटा उठा कर देने में बेज जती हो तो नहीं दोगे लोटा उठाने में भी इज़त और बेज़त ही का परश्ण है हम कहां जीते हैं? नहीं जी सको सोचना तर सुरू करो इस दिशा में सोचो तो और क्या तुम अपने मन को देख नहीं पाते और तुम्हारे मन का जब मैं भी इसलेशन करता हूँ तो मैं कह चुका हूँ कि यदि मेरे मन में भी ये नाया होता मान अपमान तो मैं नहीं जानता तुम्हें बता नहीं सकता इद्यान रखना. इसलिए मैं खुली सबह में कहता हूँ, जो तुमारे मन में है वो मेरे मन में है. इसलिए मुझको तुमसे नई इर्षा है और नहीन भावना है. क्यों? चोर चोर मौसायद भाई? चोर चोर चचेरे भाई? मैं किस से डरू, किस से लज्जा करू, क्या करू, उंचे चड़ कर देखा, तो घर घर है ही लेखा, तो आप कहोगे, कि आप गर्ब से क्यों बोल रहे हो, हम तो इसी में मरे जा रहे हैं, हीन भावनाओं से दबे हैं, आप गर्ब से क्यों बोलते हो, इसलिए बोलता हूँ कि अब मेरा मन और तुम्हारा मन या तो सब तुम्हारे हैं या सब मेरे हैं, मैं क्या कहूँ हूँ, एक मन का हिसाब होता तो मैं बताता, एक दे का मरना मेरा मरना होता तो मैं सोचता, मैं कोई यहीं भर होता, इसका मैं भोगता होता, तो मैं सोचता सब जगे मैं हूँ मैं किसकी बात कहूँ इसलिए थोड़ा उपर उठो मन से मन तुम नहीं हो मन के तुम द्रिष्टा हो शुना था ना मन के द्रिष्टा हो सब के द्रिष्टा हो बाहर के द्रिष्टा तुम सब के द्रिष्टा का मतलब इंद्रियों के द्वारा बाहर के द्रिष्टा तुम विना इंद्रियों के मन के द्वारा इंद्रियों के द्रिष्टा तुम और डाइरेक्ट मन की सभी बृतियों के द्रश्टा तुम और वो हो तुम कौन जो कभी बढ़ते घड़ते नहीं हो अब ये बात कैसे समझाएगी क्योंकि अनुभूती होगी जो तुम्हारे पास है वो बढ़ता है, वो घड़ता है जगता है, सोता है बार भी तर इंद्रियों से मन जुडता है, वापस आता है और तुम मन के धर्म को अपना समझते हो इंद्रियों के धर्म को अपना समझते हो, देह के धर्म को अपना समझते हो इनके धर्म को अपने में तुम आरोपित करते हो शुरुवात यहां से करनी है कि इस चैतन्य का उदय नहीं होता अस्त नहीं होता अस्त माने समाप्त नहीं होता उदय माने प्रारंभ नहीं होता और प्रारंभ होके ब्रद्धी को भी प्राप्त और जिसका प्रारंभ होता है ब्रद्धी होईगी शरीर का प्रारंभुवा व्रद्धी हुई उतने रहा नव्रद्धी हुई फिर छय होना शुरू हो गया किसका देह का तुम्हारा नहीं इस अंता करण के शाक्षी का इस चेतन का प्रारंभ नहीं अंत नहीं इस चेतन में व्रद्धी नहीं अक्षती नहीं और यह स्वयम विभाद ही यह स्वयम अही चैतन्य है यह अभी ध्यान में नहीं आता यही ध्यान में आ जाए अभी लगता है कि मैं आभाश के कारण चैतन हूँ सूर्य को लगता है जहां reflection है वहां मैं हूँ इसके बिना जैसे मैं हुई नहीं वो आगे और प्रकरण आएगा इसी बात को clear करना है स्वयम विभाद ही अथा न्यानी और अन्यों को भी चमकाता है आप चमकता है और उसको जैसे रोशनी यह चमकती है और सब को चमकती है तश्य भासा सर्वंभी दंबय भादी और भी इस लोग और जगे के न तत्र शूर्यो भादी न चंद्रतारकम नेमा विद्यतो भांती कुतो यमगनी जहां चंद्रमा नहीं चमकता अचा तुभारा जहां मन है बुद्धी है वहां सूर्य चमकता है जहां कोई नहीं चमकता तहां तुम चमक रहे हो मन में क्या आया मन में क्या हुआ तुम चमक रहे हो देख रहे हो प्रकाश रहे हो यहां तो टार्च से देखते हो अगनी से लाइट जलाके वहां किसे देखोगे इसलिए उसको कैसे देखना है स्वयम विभाति अथ अन्यानी भाषयेद शाधनम बीना बीना साधनों के वहां शुरू करना है जहां बीना साधनों के वो देखता है आँक से जहां देखता है विवाँ शुरू मत करो कान से, नहीं हिंद्रियों के द्वारा नहीं, मन के द्वारा भी वो जो सीधा बिना किसी साधन के मन को जगते को और सोजाते वाले को स्वपन वाले जो मन को मन की सभी वृत्रियों को प्रकास रहा है वो तुम हो वो नहीं हो ना अच्छा तुम्हारे मन को तुमने नहीं प्रकासा ना मैं आया था help करने बोलो तुमी ने वहाँ चंद्रमा लाए थे अपने क्रोध को, काम को, शंकल्प को, श्रद्धा को, अश्रद्धा को अपने हंदर के शंदे को जानने के लिए किसी और को बुलाया था या रोशनी और कहीं से लाए थे इसलिए अंतर के इस साक्षी को, जिसका कभी उदय नहीं होता, हाँ व्रत्ती का उदय होता है, व्रत्ती कास्त होता है, काम का उदय कामकास्त होता है श्रद्धा काउदे श्रद्धा कास्त होता है लज्ज आती है लज्ज चली भी जाती है कामी जितना बेशर्म कोई दुनिया में होता नहीं काम अतुराणाम भयम न लज्ज उसको न भै रहे न लज्ज रहे न घ्रणा रहे सारी पंडिताई, सारी चतुराई चली जाते हैं इस अंतहकरण के सभी धर्मों को किसे प्रकास्ते हैं कौन कहें तू प्रकास्ता है, सीधा प्रकास्ता है किसी और किसा हैता के बिना प्रकास्ता है इसको जान, बिना साधन के अभी उसमें तुम नहीं कहते ये मैं अपनी ओर से बोल देता हूँ जो प्रकास्ता है उसका नाम तुम है पर अभी तुम उसको नहीं जान पाए ये इस लोग बाकी कल करेंगे आप स्वयम कहीं बैठ कर लेट कर आदत पड़ी है बहुत बाहर देखने की आखों से इंद्रियों से छोड़ो मन से छोड़ो मन से नहीं मन को देखो मन कहां है क्या करता है क्या सोचता है तुम सावधान रहके साक्षी रहके साक्षी होई साक्षी तो होई पर साक्षी होके सावधान होके मैं द्वारा थोड़ा अहंकार की जरूरत है यहां, मैं साक्षी हूँ, यह भी बहुत जरूरी है, मैं साक्षी हूँ, यह देपी जो बोलेगा ना कि मैं साक्षी हूँ, वो हंकार है, साक्षी को तो बोलने की जरूरत नहीं है, वो तो सदा ही है, इसलिए एक सदा साक्षी है, अहंकार भी थोड़ी पिर को साक्षी बनेगा, जैसे देह बन जाता है, सुपना बन जाता है, सुखी दुखी, अहंकार की चर्चा, अगली सब हमें करेंगे, और समय निकाल कर, समय पर इस बात को समझने की कोशिश करें, क्योंकि समय निकल जाएगा, आउसर हो जाएगा, फिर इससे बंचित रह ज नहीं, तो निश्चिंत निर्दवन्द अभे नहीं हो सकते, इसके लिए आवश्यक है, इस आत्म का अनुभो करना, उसी के लिए ये द्रग-द्रश्य विवेग उस तक का प्तारम्भ किया गया है, ओम श्यूद्धू झाल झाल